अधार काड लोगों की पहचान है, हर जगा इसकी मांग की जाती है, इसले कर भारतिय विश्ष्ट पहचान प्राधिकरन यानि की UIDAI ने अधार काड को लेकर देश के लोगों को अलर्ट कर दिया है UIDAI ने कहा है कि सभी 12 डिजिट नमबर अधार काड के असली नमबर नहीं है, अधार काड में छेड़ खानी की घटनाएं काफी बढ़ गई है, इसी धोखा धरी से बचने के लिए UIDAI ने चेतावनी जारी की है, कहा गया है कि काड धारक की पहचान प्रमाण के तौर पर अधा काड बनवाना है या फिर कोई सरकारी योजना का लाभ लेना है, हर जगा अधार काड की बांग की जाती है, इसले कर UIDAI ने लोगों को अलर्ट करते हुए कहा है कि सभी 12 डिजिट की संख्या अधार नहीं होती है, व्यक्ति के अधार काड का नमबर सही है या नहीं, इसके इसके लिए UIDAI की वेबसाइट पर वेरिफाई किया जा सकता है, इसके अलबा इम आधार एप के जरीए वेरिफाई किया जा सकता है, कैसे करें आधार काड वेरिफाई, आधार का वेरिफिकेशन ओनलाइन और ओफलाइन दोनों ही तरीके से किया जा सकता है, इसके लिए य करने के बाद 12 अंकी संख्या की वेरिफिकेशन स्क्रीन पर दिखाई पर जाएगी। अगर आपका आधार नंबर असली होगा तो वो सब कुछ बता देगा। अपडेशन से पहले जान लीजिए ये बाते। दूआई डियाई के ओफिस मेमरेंडम के अनुसार अधार कार्ड होल्डर अपने अधार में सिर्फ दो बार अपने नाम को अपडेट करा सकता है। इसके अलाबा अधार कार्ड धारक अपने पूरे जिवनकाल में जन्मतिती और लिंग को बस एक बार ही अपडेट करा सकते हैं। एक फोन से पांच लोगों के अधार होंगे अपडेट। जब आपको अधार को लेकर कोई बदलाव करना हो, तो आप परिवार के किसी भी सदस्य के अधार कार्ड में बदलाव कर सकते हैं। बेरहाल आज अधार हर काम के लिए जरूरी दस्तावेज बन गया है अगर सरकारी योजना का लाब लेना है तो इसे दिखाना जरूरी है इसे सबसे सुरक्षित भी माना जाता है लेकिन कुछ लोग इसमें बड़ी गरबड़ी करते हैं और अब डुब्लिकेट भी बनाकर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताके हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें